Hello दोस्तों, आज मैं आपको दुनिया के पांच ऐसे खतरनाक जानवरों के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने अपनी जान खतरे में डालकर दूसरों की जान बचाई। वैसे तो दुनिया में कई खतरनाक जानवर हैं जिनसे पूरी दुनिया डरती है, लेकिन कुछ जानवर ऐसे भी होते हैं जिनकी सोच इंसानों जैसी होती है, जो इंसानों के लिए अपनी जान भी दे सकते हैं। बीवर्स। साल दो हज़ार चार में एक कैनेडियन लड़का जिसका नाम रिहल गिडियोन था, अपने माता पिता के साथ मछली पकड़ रहा था, लेकिन अचानक उनकी नाव पानी में डूब गई और उस लड़के के सामने उसके माता पिता की मौत हो गई। पर वो लड़का बच गया, लेकिन वहां आसपास किसी के ना होने के कारण और अपने घर से बीस किलोमीटर दूर होने की वजह से उसकी कोई हेल्प नहीं कर सकता था और ना ही उसके पास कार की चाबी थी, जिसकी वजह से वो वहां फंस गया था। और फिर रात को ज़्यादा ठंड होने की वजह से वह जमने लगा, क्योंकि खुद को गर्म रखने के लिए उसके पास कुछ भी नहीं था। लेकिन इतनी ज़्यादा ठंड होने के बावजूद वो जिंदा रहा, क्योंकि बीवर्स नाम के चार जानवरों ने उसके पास रहकर उसे गर्म रखा ताकि वह लड़का ठंड से ना मर सके। लायन। इथोपिया में कई सारे गैंग हैं जो लड़कियों की किडनैपिंग करते हैं, लेकिन दो हज़ार सोलह में बारह साल की लड़की को कुछ लोग उठाकर जंगल में ले गए ताकि बाद में उस लड़की को बेच सकें। लेकिन किस्मत से वहां पर शेरों का एक झुंड था। जब वह लड़की मदद के लिए चिल्लाने लगी तो वहां मौजूद शेर उन लोगों के पीछे भागने लगा, जिसे देखकर वो लोग लड़की को शेर को खाने के लिए छोड़ गए। लेकिन उन शेरों ने उस लड़की को खाने की बजाय उस लड़की की रात भर सुरक्षा की जब तक उसके घर वाले उसे ना ले गए। एलिफेंट। साल दो हज़ार चार में थाईलैंड में सुनामी के कारण कई लोगों ने जान गंवा दी, लेकिन इस दौरान एक हाथी ने लड़की को उस सुनामी से बच निकलने की सहायता की। जब हाथी ने उस लड़की को पानी में फंसे हुए देखा तो उस लड़की को उठाकर ऊंचाई वाली जगह ले गया, जहां तक सुनामी का पानी ना पहुंच पाए। इस घटना के बाद उस लड़की की फैमिली ने उस हाथी को गोद ले लिया, जिसकी वजह से उनकी बेटी जिंदा बच पाई। दोस्तों, आप क्या सोचते हो, जानवरों में भी फीलिंग होती है? कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। डॉल्फिन। साल दो हज़ार चौदह में टोड एंड्रिस नाम का एक सर्फर समुद्र में सर्फिंग कर रहा था, तभी अचानक एक शार्क ने उस पर हमला कर दिया, लेकिन काफ़ी लड़ाई करने के बाद वो शार्क से बच गया, लेकिन घायल होने की वजह से वह तैरकर वापस किनारे नहीं जा पा रहा था, जिसकी वजह से उसे लगा कि वह मरने वाला है। तभी डॉल्फिन का एक ग्रुप उसके पास आ गया और उसके चारों तरफ चक्कर लगाने लगा ताकि वो शार्क दोबारा ना आ पाए, और उस व्यक्ति को किनारे पहुंचने तक मदद भी की। रैबिट। डोरी नाम का एक खरगोश जिसने अपने मालिक की जान बचाई, जब वो हार्ट अटैक की वजह से न अपनी जगह से हिल पा रहे थे और ना ही अपनी वाइफ को आवाज़ लगा पा रहे थे, उनकी वाइफ किचन में खाना बना रही थी। अपने मालिक को ऐसी हालत में देखकर खरगोश अजीब सी आवाज़ निकालने लगा, जिसे सुनकर उस व्यक्ति की वाइफ वहां आ गई और अपने हस्बैंड को हॉस्पिटल पहुंचा पाई। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो का सेकंड पार्ट देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और वीडियो के नीचे एक लाल बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।